हेलो फ्रेंट्स, वेलकम बेक पो अवर चेनल, अपनी बागवाने फ्रेंट्स, क्या आप भी अपनी प्लांट्स में होने वाले चीटियों और मिली बक्स से परिशान हैं, तो अब आपनी शिंत हो जाएए आज मैं आपको बताने वाला हूँ, बहुत ही सरल तरीके से बनने वाला पेस्टिसाइड, जो सिर्फ 5 रुपे में आपके प्लांट्स में होने वाली सारी चीटियों और मिली बक्स को खतम कर देगा वीडियो के लाश तक जरूर बने रहिएगा, और अगर आप इस चैनल पढ़ रहे हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेर कीजेगा, चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स, यह मेरा डेजी का प्लांट है, जिससे कि आप देख सकते हैं, कि यह भी छोटा प्लांट है और अभी इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट हुई है, जिसके कारण चीटियां अपना बसे राया बना चुकी है, और इसी प्रोब्लम का शॉलूशन आज मैं इस लेना है, जिसको आप किसी में भी, किसी बर्णी में आप इसको बना सकते हैं, तो मैं पानी इस बर्णी में डाल रहा हूँ, अब आपको इस पानी में तीन से चार चमच तंबा को मिलानी हैं, जो जनरल शोप पर आसानी से मिल जाती हैं, आप कोई भी तंबा को इसमें यू पर इसमें और दो से तीन चम्मज आपको यह राख इसमें मिलानी है कि पेस्टिसाइट का काम बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं और फ्रेंड्स अगर आपकी जीटिया प्लांट्स में ज्यादा हैं तो इस पेस्टिसाइट को और बुस्ट करने के लिए आप एक से दो चम्मज डर्मलिक यहने हल्दी का यूज़ कर सकते हैं अब इसको अच्छे से मिक्स करके आपको अब इसे बंद कर देना इस जक्कन को अब इसे आपको 48 गंटे के लिए एक छाया वाली जग्यों पर आपको इसे रख देना हैं फ्रेंड्स 48 गंटे के बाद हमारा पेस्टिसाइट रेडी हैं जैसे कि आप देख सकते हैं इसका रंग बिल्कुल चेंज हो चुका है और यह पेस्टिसाइट बनने के बाद आपको इसको फिट से मिलाना है ताकि नीचे जो बेठे हुए इसके अंदर तंबाको है या जो भी इंग्रेडियन्स है वो अच्छी तरीके से इसमे मिल जाए तो आपको अच्छी तरीके से इसको आपको मिलाना है मिला देने के बाद अब आपको एक स्प्रे बोटल लेनी है इसको मैंने पूरा पाने से बढ़ दिया है अब इसमें आपको 10 से 15 चमच यह पेस्टिसाइट आपको इसमें डालना है अब मैंने यह पेस्टिसाइट इसमें मिला दिया है अब आपको इसको अच्छी तरीके से पेक करना है और जिस भी प्लाइट में अगर आपकी मिली बक्स है या चीटिया है उस प्लाइट में आपको इससे इस्प्रे करना है तो चलिए देखते हैं कैसे आपको इस्प्रे क करना है तो फ्रेंड्स यह हमारा डेजी के प्लांट है अब इसमें आपको पूरी तरीके से आपको हर पत्ते में जहां पे नई ग्रोथ हो रही है सभी जगे आपको अच्छी तरीके से यह पेस्टिसाइड मिलाना है और स्प्रेय करना है देख सकते हैं कि मैं इसकी सारी नई जरोथ पर नई लिवस पर इसका स्प्रेय कर रहा हूं आप फ्लावर्स की जो बड़ है उसके नीचे भी बहुत से चीटियां हो जाती है आप उस फ्लावर की बड़ के नीचे भी स्प्रेय कीजिएगा तो कि आप कर रहे हैं इससे ही आप जहां पर अगर किसी प्लांट में मिली बग हो रही है उधर भी आप इसको इसको कर सकते हैं तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं चोज गंटे बात का रिजल्ट है जिसमें कोई भी चीटियां आपको नजर नहीं आ रही होगी और देख सकते हैं बिल्कुल ही हमारा प्लांट सेफ है और ग्रीन है तो यह थी छोटी से इंफोर्मेशन अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना सब्सक्राइब करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना मिलते हैं नेक्स्ट इंफोर्मेशन के था तब तक के लिए थैंके सो मच पर वाचिंग